अब तो हाल ऐसा है कि इंटर का परीक्षा भी शुरू हो गया है और पंद्रह तारीख से मैट्रिक का भी परीक्षा शुरू हो जाएगा। कुल मिलाकर के एक साल चार महीने बीत चुके हैं फॉर्म अप्लाई किए हुए। अब चार महीने के बाद ही कुछ होने का चांस बन रहा है, क्योंकि अब ये तो फरवरी में तो एग्ज़ाम है, इंटर वाला चल रहा है एग्ज़ाम, सेंटर वगैरह को लेकर के बहुत दिक्कत है। ऊपर से आपका मार्च में चुनाव के तारीख का ऐलान हो जाएगा, उसके बाद आचार संहिता लग जाएगा। मार्च में कोई चांस नहीं बन रहा है। मार्च, अप्रैल, मई, अब ये चला गया जून में, यानी कि डेढ़ साल के बाद एक साल छः महीना लगभग हो जाएगा मई में। उसके बाद आपका जून जुलाई में होने का चांस बन रहा है। बहुत सारे एग्ज़ाम पेंडिंग में है अभी तो। बिहार पुलिस वाला है, वो भी एग्ज़ाम अभी पता नहीं क्या होगा, उसको लेकर कभी अपडेट नहीं आया है। और ये भी वही हाल है इसका भी। और कोर्ट रीडर वगैरह का मेंस का लोग पूछ रहे हैं, तो देखिए अभी अगर उसका डेट आ गया तो आ गया, नहीं तो फिर आपका प्यून और क्लर्क वाला स्थिति ऐसा है कि अभी कोई अपडेट आ नहीं रहा है। ऊपर से इंटर वगैरह का एग्ज़ाम चल रहा है, फिर मैट्रिक का एग्ज़ाम चलेगा, सेंटर बिहार में ही देना है, तो चांस बहुत कम ही बन रहा है कि आपका एग्ज़ाम फरवरी में हो। और अगर फरवरी में एग्ज़ाम नहीं होता है तो फिर मार्च में तो कोई चांस ही नहीं बन रहा है। मार्च में फिर तो चुनाव वाला माहौल आ जाएगा और चुनाव के समय कोई एग्ज़ाम नहीं करवाता है। एग्ज़ाम नहीं करवाने का बहुत सारा कारण है, क्योंकि जितने भी फोर्स हैं वो सारे के सारे चुनाव में व्यस्त रहते हैं, उनको समय नहीं रहता है कि वो जा कर के एग्ज़ाम सेंटर पे तैनात होकर के सुरक्षा करें। और सुरक्षा अगर नहीं दे पाएंगे तो फिर पेपर लीक हो जाएगा। तो यहाँ पे जो आयोग है कभी नहीं चाहेगा कि हम इस तरह से एग्ज़ाम लें कि हमारा जो लाखों करोड़ों का नुकसान हो जाए, एग्ज़ाम भी लें पता चले पेपर लीक हो गया, दोबारा एग्ज़ाम कराना पड़ेगा। तो इससे बेटर है कि चुनाव बीत ही जाए। चुनाव कब बीतेगा? मार्च अप्रैल में चुनाव होगा, मई तक चला जाए, जून में होगा। मतलब मार्च में तो आपका चुनाव का तारीख का ऐलान होगा, अप्रैल मई दो महीना और जून लेके चलिए, जून लास्ट, जून पंद्रह जून के बाद ही एग्ज़ाम होने का चांस बन रहा है। तो समय आपका थोड़ा सा और आगे चला गया और कारण यह है कि चुनाव वगैरह है, ऊपर से देख सकते हैं बिहार बोर्ड वाला सब परीक्षा हो रहा है, कोई अपडेट भी नहीं आ रहा है। सबसे बड़ी बात है कि थोड़ा सा देखिए, जब कोर्ट रीडर और स्टेनोग्राफर का आपका हुआ एग्ज़ाम दिसंबर में, तो ऐसा लगा कि मतलब हो सकता है कि ये वाला भी ले ले जनवरी में या फरवरी में, लेकिन उसके बाद से एकदम से चुप्पी साध लिया गया, तो फिर थोड़ा सा छात्र लोग नाराज़ हो गए। तो बिहार सिविल कोर्ट डेढ़ साल से लगभग लोगों को अब लोग इंतज़ार कर रहे हैं, लगभग पंद्रह लाख लोग हैं। अब जब एग्ज़ाम होगा तभी तो देंगे, सीधी सी बात है। जब तक उधर से कोई स्टेटमेंट नहीं आएगा तो क्या ही कहा जा सकता है। अब नहीं आया तो अब क्या आएगा? अब तो सीधे चार महीने के बाद इंतज़ार कीजिए, चार महीने के बाद ही कुछ होगा। लेकिन जितने भी पेंडिंग में एग्ज़ाम है ना, वो सारे करा लिए जाएंगे। अब बात है बिहार पुलिस कांस्टेबल का, तो इसका तो अभी अता पता ही नहीं चल रहा। अगर हो गया, जो भी नोटिफिकेशन अगर आ गया तो आ गया, नहीं तो अब ये लास्ट है पंद्रह बीस दिन, जो भी होने वाला होगा पंद्रह दिन में बीस दिन में हो जाएगा। देखते क्या होता है, कोई खबर आएगी तो बताने का प्रयास करेंगे। अपनी तैयारी में लगे रहिए। देखिए तैयारी ऐसा चीज़ है कि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते कि एक बार तैयारी जब उनका कंप्लीट हो जाता है, रीजनिंग का, मैथ का, इंग्लिश का, जीके का, तो फिर धड़ाधड़ बहुत सारे एग्जाम निकाल लेते हैं। बात केवल Bihar Civil Court की नहीं है। अगर प्रॉपर तरीके से आपने रीजनिंग की तैयारी कर ली, जीके की तैयारी कर ली, हैं, तो वही चीज़ सेम सब में आता है। मतलब देखिए मेन बेसिक दो तीन चार सब्जेक्ट हैं। एक तो हो गया जीके आपका, एक इंग्लिश हो गया, एक रीजनिंग हो गया, एक मैथ हो गया। तो कहीं कहीं इंग्लिश रहता है नहीं रहता है, चलिए ठीक है उसकी जगह पे हिंदी हो गया। तो जीके, मैथ और रीजनिंग सब में लगभग लगभग सेम वही रहता है, एक ही तरीके के, एक ही कैटेगरी के, एक ही कैटेगरी के होते हैं। तो आपका अगर एक बार अच्छे से आपका जीके, रीजनिंग, मैथ कंप्लीट हो गया ना, तो वो आपको railway group D, Bihar police, RPF, Bihar civil court हर जगह काम कर जाता है। ऐसा नहीं कि आपसे इंटीग्रेशन, डिफ्रेंसिएशन, मैट्रिकुलेशन है, ये सब चीज़ें तो पूछता नहीं है, लिमिट कंटिन्यूटी, ये सब इंटर लेवल का तो कोई सवाल पूछता नहीं है, हैं? आपको पता ही है। तो एक बार अच्छे से तैयारी कर लीजिए, वो हर जगह काम करेगा। बहुत सारे सरकारी नौकरी में जो मैथ का जो स्टैंडर्ड होता है वो सेम होता है, एक जैसा होता है पीटी निकालने के लिए। तो आप तैयारी में लगे रहिए, कोई ना कोई एग्ज़ाम जो भी आपने फॉर्म अप्लाई किया है कहीं ना कहीं उसमें आप अच्छा रैंक, अच्छा आप स्कोर करेंगे अगर आपका तैयारी सही रहेगा तो। और कोई ना कोई भर्ती आती रहती है, देखते क्या होता है, कोई अपडेट आएगी तो बताने का प्रयास करेंगे।